Hello students, welcome back to my channel, easy learning, 100% to student, आज में Standard 2nd का Mathematics का Workbook का Chapter No. 2 आपको कराने जा रही हूँ, जैसे कि आपने Chapter No. 1 में Shapes के बारे में सीखा, अब Chapter No. 2 में कुछ और Geometrical Shapes हैं, वो हम सीखेंगे, So let's handle Geometrical Shapes, चलिए देखते हैं, क्या है हमारे Geometrical Shapes, जो Maths में Use होते हैं Shapes, उसके बारे में, यह आपको Textbook Page No. 2-5 में मिल जाएगा, Textbook में भी आप देख सकते हैं, तो चलिए, Workbook में हम स्टार्ट करते हैं, Now let us understand more shapes, हम कुछ और Shapes के बारे में सीखेंगे, जैसे कि हमने First Chapter में Cylinder Shape के बारे में सीखा, तो यहाँ पर कुछ और भी shapes हैं, तो वो हम देख लेते हैं, Look at the figure and read aloud, आपको figure देखना है और read करना है उसको loudly, Any object shape like a brick is called a cuboid or a paralog typed, कोई भी ऐसा shape, कोई भी object का shape, जो कि brick के shape में, brick means क्या होता है student, brick means आपने घर बनाते समय कभी देखागा, इट होती है, इटा जिसे हम कहते हैं, तो वो आपने देखागा, उसका shape कैसे होता है, ठीक उसी, उस, उस shape को हम cuboid और paralog typed भी बोलते हैं, लाइक मैच स्टिक का box देख लीजी, अगर आपके, आपने brick नहीं देखा है, तो जो माचिस की डिग भी होती है, वो आप देख सकते हैं, वो भी उसी shape में होती है, brick के ही shape में होती है, तो वो भी cuboid shape है, और उसे हम parallel pipe भी बोलते हैं, तो आपको ये नाम याद रखना है कि cuboid को हम parallel pipe भी बोल सकते हैं, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये 3D shapes होते हैं, चारो तरफ से होते हैं, तो इस तरीके से ये shape होता है, like a rectangle, rectangle shape में होते हैं, बट ये चारो तरफ से होते हैं, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, कि word shape, तो shape like a clone's cap is called a cone, yes, आपने joker की टोपी ती, देखी होगी student clone यानी joker तो joker की टोपी कैसे होती, ऐसे cone shape में होती है, तो yes, ये कौन सा shape है, cone, next है, a bottle like shape with a circular base is called a cylinder or a circular prism, आपने bottle को ही देखी होगी student, तो कैसे चारो तरफ से वो गोल होती है, और नीचे उसका base होता है, आप bottle नीचे रखते हैं, base होता है, तभी तो रखते हैं, round रहेगा तो कैसे रखते हैं, तो इसलिए नीचे base होता है, और ये बाकी जो shape होता है, वो circular होता है, तो इसे हम कौन सा shape बोलेंगे, cylinder, या तो cylinder भी बोल सकते हैं, और इसका दूसरा नाम है circular prism, जैसे यहाँ पे cuboid को पैलो पाइब भी बोला जाता है, उसी तरीके से cylinder को circular prism में भी बोला जात है, चलिए, next shape देख लेते हैं, a shape like a ball is called a sphere, आपने circle तो सिखा है, बट sphere क्या होता है, जैसे कि circle आपने paper पे एक ड्रॉ कर दिया, एक छोटा सा circle ऐसे ड्रॉ कर दिया, ये एक ही face दिख रहा है, बट ball कैसे होती है, चारो तरफ से गोल होती, तो उसे हम क्या कहते है, sphere कहते है, तो ये भी three shape है, means चारो तरफ से वो आपको दिखाई देता है, तो इसे हम क्या कहेंगे students, sphere कहेंगे, जैसे हमारा जो earth है, वो भी sphere shape में ही है, तो चलिए, next हम देखते है, no more, a shape like a dice is called a cube, yes, आप vacation में खेलते हैं, like leader खेलते हैं, तो कैसे snake and ladder खेलते हैं, तो जो dice होती है, जि cube shape में होती है, like यहां पर one है, two, three, four, five, six, okay, तो ये cube shape होता है, कौन से shape होता है, क्यूब ही बोलते है, next है student, आपको ये shape दिखाई दे रहा है, क्या ये circle है, नहीं, circle means ऐसे पूरी गोल होती है, बट ये देखिए थोड़ा सा ऐसे है, इस shape को हम oval कहते हैं, जो कि आपने first standard मे सीखा हुआ है, ये आपको shapes था, oval shape, so a shape like an egg is called an oval, आपने egg देखा होगा, अंडा वो भी oval shape में ही होता है, चलिए next देखते हैं, आपे activity दी हुई है, match the pairs, आपको objects यहां पर दिये हैं, मतलब सामान दिये हुए हैं, और यहां पर आपको shapes के names दिये हुए, तो उस object को उसके name स इसे आपको match करना है, तो चलिए, first shape हमें क्या दिखाई दे रहा है, sphere shape, ball है, तो ball कौन से shape में होता है, sphere, तो ये रहा sphere, तो हम से sphere से match कर देंगे, okey, next है, ये आपको मैंने बताया था student match box के shape में देख रहा है, तो ये होता है, क्यूबॉइट, चलिए क्यूबॉइट का है, यह रहा क्योबॉइड तो इसे हम क्योबॉइड से मैच कर देंगे देखिए यह क्योबॉइड और यह हमारा स्फियर ओके नेक्स्ट कोण ओके यह क्लॉंस की जोकर की टोपी इस शेप में होती है आप बर्डे में भी यह कैप यूज करते हैं ओके तो यह होता है हमारा कॉण तो यहांप पर इस यह को सब्सक्राइब करें कि आपको जो भी आपछेंप का नाम ही तो आके और आप एप की चाहिए और चेक करिए इस शेप की कौन कौन सी चीजे हैं तो आपको अब्जरवेशन पर आपको वह चीज पॉमनेंटली लर्न हो जाएगी आपको पर्फेक्ट पता चल जाएगा अब्जेट के बारे में तो ऐसी चीजे आपको ढूनिए तो घर में स्फियर शेप में जो ज हो गया डाएक या के उलक्त हो गया तो यह मिल जाएगा सिलिंडर शेप में बहुत सरी बॉटल्स ठोज टी है तो इस तरीके से आपको स्टिलिंडर शेप में भी चीजे को ढूनना है और बैटरी आथी आपको मिल जाएगे आराम से तो ऐसे यह सूअ,घ्द़ रहा है आप आपने शेप के बारे में तो सीख लिया student, अब आप सीखेंगे ages and corners के बारे में, ages क्या होते हैं और corners क्या होता है, तो चलिए देखते हैं क्या होता है, handle the following object of box, आप एक box ले लिजिए, thread, reel का जैसे कि आप धागे का reel होता है, इसमें धागा लपेटा होता है, वो ले लिजिए, ice cream cone ले लिजिए, identify the geometrical shapes and answer the following questions, और आपको उसे observe करना और उसके answers देने, यह कौन से shape है student, आपको पता है इस shape हम हम क्योबइड कहते हैं, faucon cuboid में क्या होते हैं, पहले आपको यहां पर बोला है, ages and corners आपको पता होना चाहिक्पे, ages किसे कहते हैं और corners किसे कहते हैं, तो पहले मैं आपको बताती हूँ, ages के बारे में की, देखिए एजिस क्या होते हैं जैसे कि यह एक कॉर्णर और यह कॉर्णर दोनों को हम मैच करते हैं तो हमें एजिस मिलते हैं समझ में आ रहा है चुडेंट आपको यह एजिस फिर यह है एजिस यह लाइन ड्रॉक यह दिख रहा है दो कॉर्णर को जो लाइन जॉइंट करती ह उसे हम क्या कहते हैं एजिस कहते हैं तो यहां पर how many ages does it how तो आपको कोई भी अपने घर में जाके ढूनना है कि क्या क्या है और उसके ages को observe करना है तो क्यूबोइड में कितने ages होते हैं 12 ages होते हैं आप count करेंगे तो 12 ages मिलेंगे हर्त यहां पर 12 में क्यूबोइड में how many corners does it how corner तो आपको पता ही वोगा जैसे आप पर हैं में जाके बैठ जाते हैं तो क्यूस को ने तो को ने कि इसमें काकणर है ओक तो देखिए यहां पर यह को ना eight corners होते हैं, कितने होते हैं student, eight corners, ओके, चलिए अब हम cylinder shape का देख लेते हैं, यह दिख रहा है आपको, यह जो है na cylinder shape है, इसका age क्या होता है, जैसे कि यह मिल के बनाईए एक age है, यह भी age है, और यह जो body है, इसकी यह circular है, कैसी है, circular है, तो how many ages and corners does it have, तो cylinder shape में student, कितने ages होते हैं, two ages, यह एक ages, और इस side का एक ages, तो one और one मिल के हो जाते हैं, two ages, कितने ages हो जाते हैं student, two ages, और corners कितने होते हैं student, यह, इसमें एक भी corner नहीं होता है, corner क्या होता है, देखिए ना, पूरर circular है, कोणा कहीं दिख रहा है, क्याने फूरा गोल गोल है, तो round shape में कभी corner मिलता है, क्या नहीं, ओक जहां पे line होती है, ऐसे, ओक तो वहां पे corner हमको मिलता है बटि यहां पे पूरा circular है, तो circle में कहीं भी एक भी corner नहीं होते हैं तो corners कितने आएंगे student, zero corners कितने होंगे, zero corners चलिए आजाते हैं, कौन shape है, तो कौन में ages circular होते हैं और ये corner है, देखिए, ये हो गया हमारा age, ये एक पूरा मिला है तो ये age हो गया, जो की circular shape में है और corner देखिए, दो line जहां पर touch होती है, वो हो गया corner तो यहां पर हमें मिल गया corner, तो इससे आपको पता चल जाता है कि कितने ages और कितने corner होते हैं, so ages होते हैं, one ये दिखिए रहा है, one, so ages कितने हो जाएंगे, कौन में one ages होते हैं और corners भी one होते हैं, तो corners कितने हो जाएंगे student, one, okay तो I hope आपको ages और corners के बारे में समझ में आ गया होगा, what is ages and what is corners and जो आपका keyboard shape है, उसमें कितने होते हैं, cylinder shape में, फिर कौन shape में ये आपको learn करना है नीचे ये same आपको object में भी दिया हुआ है, तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर activity, handle the object shown below, observe and write how many ages in corners, each object has, yes आप अपने घर में से इस shape के object उठाईए और चेक कीजी कि कितने ages हैं, okay इस तरीके से आपको ages को observe करना है, तो दिखिए आपको दिख रहा है book, book में कितने ages होते हैं student, so 12 ages होते हैं, कितने ages होते हैं, 12, जैसा कि मैंने यहाँ पर बताया था, okay तो 12 ages होते हैं, और corners कितने होते हैं, 8, कितने होते हैं student, 8, जैसे कि आपको कोई भी cuboid shape का लिसे, जैसे कि मेरे पास यह color box हैं, तो इसमें भी आप observe कर सकते हैं, जो ages कितने हैं, यह cuboid shape में है student, तो यहाँ पर देखिए, 1, फिर ये 2, फिर ये 3, then 4, 5, 6, 7, 8, फिर ये part 9, 10, 11, और 12, तो पूरे कितने हैं, जैसे होते हैं, 12, और corners 8 मिल जाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, फिर इसे दिखाते हैं, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, क्योंकि यह दोनों तरफ से हैं, तो आपको 8 corners मिल जाएंगे, और इस तरीकी से भी मेरे पास कौन शेप नहीं अविलेबल है, अगर आपके पास कौन शेप में कुछ है, तो आप उसमें observe कर सकते हैं, कि ages जो मैंने आपको पहले भी बता है, कि ages यह वन यहाँ पे दिख रहा है, यह 1 circular ages है, और यह 1 corner है, तो बुक में भी आप काउंट कर सकते हैं, बढ़ यहाँ पर प् फुटबॉल, येस आपके घर में फुटबॉल होगा, तो उसमें देख सकते हैं, पूरा यह round round होता है, तो ना तो इसमें ages मिलेंगे, और ना ही corners मिलेंगे, so ages 0 and corners भी 0, लाइक अभी आपने देखा कि जो कौन शेप होता है, कौन शेप में एक तो पूरा circular है ना, ऐसे 1 corner य लेकिन ये फुटबॉल के सब पूरा ही goal है, आपे कोई भी कोना वगरा नहीं, पूरा सब तरफ से ये round है, तो इसलिए ages भी 0 है, और corners भी 0 है, कहीं भी आपे ages समझ में ही नहीं आगा, ages कहां है, okay, so 0 ages and corners, अप याद रखे कि sphere has 0 ages and 0 corners, because this football is in sphere shape, okay, so whatever is sphere shape, you have to write ages 0 and corners 0, तो ये student बहुत ही important है, आपको इस chapter में ये याद रखना है, इसको अच्छे से learn कर लीजी, because आप सब में count करते नहीं बठेंगे, तो आपको ये याद रहना चाहिए, कि जो हमारा cuboid shape है, उसमें ages 12 होते हैं, corners 8 होते हैं, और phone में ages 1 होते हैं, corners भी 1 होते हैं, like cell में ages 2 होते हैं और corners 0 होते हैं, football में ages 0 होते हैं, corners भी 0 होते हैं, तो student आपको ये ages और corners के बारे में तो समझ में आ गया होगा, चलिए आपर कुछ game as a game क्या दिया है, देख लेते हैं, object having geometrical shapes are put in a cloth bag, एक आपको cloth का bag लेना, उसमें बहुत सरे geometrical shape की चीज़े को रखना है, one child put his hand hand inside the bag, एक ब the object and tell how many ages and corners the object has, आपको feel करगे बताना है कि इसमें कितने ages और कितने corners है, other must guess what the object is, और बाकी लोगों को observe, means guess करना है कि वो कौन सा object होगा, okay, think which shape has no ages and no corners, मैंने कौन से shape में बताए कि no ages and no corners होते हैं, तो yes, sphere shape में, okay, कौन से shape में, sphere okay, sphere shape में, no ages, no corners होते हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, third, flat surface and curved surface, अभी आपने ages, corners, shape के बारे में तो सीख लिया, लेकिन अब हम क्या देखेंगे, कि flat surface क्या होता है, और curved surface क्या होता है, तो flat means, जो पूरे तरीके से flat जगह होती, जैसे कि पूरी साफ flat जगह होती होती हो, okay, means, उबडखाबर नी रेक्दम, plain, flat means, plain, okay, plain जगह, curved means, जो curved, round, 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 round जैसा curved होगा, okay, तेड़ा, मेरा, like, C, कैसा है shape, curved है, ऐसे curved रहेगा, round, round shape में से, तो ये दो आपको यहाँ पर सीखना है, तो चलिए, देखें, point out the flat surface and curved surface of the following object, आपको यह पर कुछ object दिये, उसमें स flat surface और curved surface बताना है, okay, तो चलिए, देखें, पहला, cone shape है, देखें, यहाँ पर आपको दीख रहे है, student, यह यह आपको दीख रहे है, यह देखें, यह जो जगह है नीचे, यह पूरी flat है, okay, means, plain है, तो यह flat surface हो गया, curved means, जैसे कि आपने देखा है, उसकी cone है, उसकी body कैसे curved, गोल होती है, चार तरिके से, तो यह curved होता है, next, एक देखें, student, next, आपको यहाँ पर क्या दिया है, flat top surface, okay, यहाँ पे आपको keyboard shape दिया है, तो यहाँ पे आपको flat top, यह top का पार दिख रहा है, पूरा plane है, तो flat top surface हो गया, और यह जो side में दिया है, वो flat surface है, यह भी flat surface है, और यह जो नीचे वाला है, वो भी flat है, इसे हम bottom भोलेंगे, bottom यानि सबसे नीचे का, तो यह flat bottom surface है, यह flat top surface है, top यानि उपर का, bottom यानि नीचे का, और flat surface, यह भी आपका flat है, तो चलिए देखते हैं, अप cylinder shape में क्या क्या है, यह आपका cylinder shape, तो उपर वाला flat top surface है, दिखिए flat plane है, नीचे flat bottom surface है, यह भी नीचे का पूरा flat है, और यह जो body होती, इसकी like अपने gas क बाटला देखा होगा, या फिर आपने bottle देखा होगा, तो वो curved surface की body होती है, यह पूरा जो हैता है, यह curved, गोल-गोल होता है, so I hope आपको flat surface और curved surface के बारे में समझ में आ गया होगा student, चलिए आगे बढ़ते हैं, activity दिया है, color the flat surface of the object, yellow, यहाँ पे, यहाँ पे, color the flat surface of the object, यहाँ पे, जो भी चीज़े flat है, उसे yellow color करना है, and the curved surface को blue करना है, तो यहाँ पे हम, flat surface कहाँ कहाँ दिख रहा है, दिखिए, यह flat है, तो इसको yellow कर देंगे, यह yellow, फिर यह भी flat है, यह भी flat है, तो cuboid में हमें curved surface नहीं मिलेगा, flat ही मिलेगा, तो यह हो जाएगा, हमारा yellow, अभी यह क्या दिख रहा है, student, पूरा curved है, यहाँ पे flat है, यह दिखिए, curved, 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 तो इसे हम कौन सा color करेंगे, student, यहाँ पे, बुला है, blue color, so blue color ले ले लेते हैं, और यहाँ पे, हम कर देंगे, blue color में, तो यह curved को हमें blue करना है, next क्या है, student, देखिए, नीचे आपको flat दिख रहा है, तो नीचे का जो है, वो हम yellow कर देंगे, यह cylinder shape में है, यह दिखिए, नीचे flat है, plain है, और यह जो इसकी body है, वो blue color में करेंगे, because यह क्या है, curved है, यह पूरा round है, तो यह curved में आजागा, दिखिए, यहाँ पे curved surface दिया है, आपको cylinder shape में, वही same है, यह gold होता, curved होता, इसको flat मत देख, आपको लगेगा, यह flat है, यह जब आप bottle को देखोंगे, तो पूरे तरी, चारो तरफ से वो round रहेगा, तो उसे हम curved ब जगह है, ठीक है, इसको आप नीचे रखेंगे, तो वो बैट जाएगा, बेस, तो यह flat है, लेकिन जो यह body है, उपर की, वो curved होती, जैसे कि यह पे दिया था, तो यह curved body को हम क्या करेंगे, blue color से color करेंगे, तो इस तरीके से आपको student color करना है, चलिए नीचे देखते हैं, क् प्राक्टिकल में क्या दिया, collect object of different shape, आपको बहुत सरे shape की चीज़े इकठा करनी है, find out the flat surface and curved surface, वहाँ पे flat surface और curved surface को आपको find out करना है, second, prepare cone shaped cap for the new year party, आप अपने जो भी book के pages हो, जो waste pages उसे use करें, newspaper page का paper use कर सकते हैं, उसे आपको cone shape का बनाना है, cap, और अपने new year party उसे wear क prepare paper boxes under the guidance of your craft teacher, अपने craft teacher के guidance में prepare करना है paper boxes, आप बना सकते हैं, तो इस तरीके से आपको practice करनी है, student, यहाँ पे shapes के बारे में, अब यहाँ पे fourth topic क्या है, sliding and rolling, slide क्या होता है, roll क्या होता है, यह तो बहुत easy find out करना, दिखें, आप garden गए हैं, कभी student, पार्क में गए हैं, yes, यहाँ पेठे ही होंगे on slide में, तो slide क्या होता है, आप यहाँ पेठें और सीधा नीचे आ जाते हैं, यह So look at the picture and stay aloud आपको देखना है और बोलना है The box is sliding अभी देखें यहाँ पर दो slide दिखाया गया है ओके यह जो girl है उसने क्या डाला यहाँ पर एक box डाला तो box क्या हुआ अपने box इस पर डाला और वो slide हो गया सीधा नीचे आया लेकिन दूसरी लड़की ने ball डाला ball क्या होगा गोल गोल गुमके roll रोल होके आएगा तो यह डाला सुप से direct आगा लेकिन ball क्या होगा गोल गुमते गुमते आएगा तो इसे ही rolling कहते हैं और इसे ही sliding कहते हैं आपको समझ में आ गया होगा student what is rolling and what is sliding जो भी flat object होता है वो slide होता है जो भी curved object होता है वो roll होता है object having flat surface surface is slide वो object जिसका surface flat होता है वो slide होता है और वो object जिसका surface curved होता है वो roll होता है some object can slide as well as roll लेकिन student कुछ object ऐसे होते हैं जो slide भी होते हैं और roll भी होते हैं तो हम आगे देखेंगे ऐसी कौन सी चीज़े हैं जो slide भी होगी और roll भी होगी तो चलिए हम start करते है activity look at the object, look at these objects, write s for slide जो slide होता है उसे s लिखना है और जो roll होता है उसे हमें r लिखना है और जो slide और roll दोनों होते हैं उसे हमें sr से लिखना है तो समझ में आगया s for slide, r for roll, sr for slide and roll both तो यहाँ पर देखिए आपको क्या दिख रहा है यह आपको दिख रहा है यह है आपका bangle तो bangle कैसा होता है? circular shape में होता है ना student तो इसका curved body होती तो यह क्या होगा? slide होगा की roll होगा? तो curved body हो तो obviously roll होगा यह जो ball है, ball क्या होता है? चारो तरफ से गोल होता है ना student तो यह क्या होगा? आपका roll होगा, okay match box पूरा flat है तो यह हो जाएगा आपका slide bottle, देखिए student, bottle क्या होगा? अगर आप उसको roll जैसे कि अगर आपने bottle को curved surface से अपने गिरा है तो वो क्या होगा? रोल होगा लेकिन उसको flat तरीके से डालेंगे, अगर वो flat parts से डालेंगे, like direct, तो वो क्या होगा? slide होगा, लेकिन इसमें पूरा roll है, like cylinder shape पूरा roll है, तो यह roll होगा, okay? फिर orange यह भी roll होगा, क्योंकि यह पूरा roll होता है, book क्या होगी? slide होगी, okay? क्यूंकि यह flat surface है, tomato curved है पूरा, तो obviously यह roll ही होगा, duster कैसा है, duster यह आपको दिख रहा है, पूरा flat surface दिख रहा है, तो यह आपका slide होगा, okay? next है, cell, तो यह क्या होगा, student, roll होगा, because इसका curved body होती है, so roll होगा, ball भी roll होगा, because curved होता है, अब यहाँ पे cone दिख रहा है, student, तो देखिए, cone क्या होगा, cone में flat surface भी होते हैं, और curved भी होते हैं, तो यह roll भी होगा, और slide भी होगा, तो इसको हम SR लिख देंगे, slide and roll दोनों होगा, यहाँ पे क्या दिख रहा है, एक दबा दिख रहा है, दिखी, यहाँ पे यह flat surface भी है, और curved body भी है, तो यह भी roll भी होगा, और slide भी होगा, तो यहाँ पे इस तरीके से, लेकिन यह जो दिख रहा है, अगर आपने इसको खड़े करके, बैंगल को डाला, जैसे कि अभी देखिए, यह बैंगल है, ठीक है, यह कैसा है, यह flat surface भी है, और round, अगर मैं इसको ऐसे slide पर डालती है, तो यह ऐसे roll होके आएगा, अपने ऐसे slide, अभी मेरे पाँ slide तो नहीं है, बट ऐसे roll होगा, लेकिन अगर मैंने इसको सीधा direct ऐसे डाला, ओके, like ऐसा है, तो यह ऐसे करके डाला, देखिए, slide हो गया, तो यह ऐसे डाला, तो slide हो गया, लेकिन ऐसे डालूंगी, तो roll हो जाएगा, ओके, तो यह slider roll दोनों भी हो सकता है तो इसको हम SR लिखेंगे, means slide भी होगा, roll भी होगा, तो आप भी observe करके देख सकते हैं, कि कैसे यह होगा, आप अप यह सारे सामान आपको अपको घर पे मिल जाएंगे, तो आप उसको देख के खुद करके practice कर सकते हैं, कोई ऐसे डहलान वाली चीज़े ले वीजिए, और उ और match box slide होगा, bottle roll होगा, orange roll होगा, book slide होगा, tomato roll होगा, duster slide होगा, cell roll होगा, ball roll होगा, जो हमारा यह cone shape में है, cap यह slider roll दोनों होगे, विकास इसमें flat भी होता है, और curved भी होता है, और यह जो डबा है वो भी flat भी है और curved भी है, तो अगर आप इसको base से डालेंगे, तो slide हो से डालेंगे, तो roll हो जाएगा, तो slide and roll दोनों हो जाएगा, तो यहाँ पर I hope student आपको sliding and rolling समझ में आ गई है, तो इसी के साथ साथ हमारा यह जो second chapter है, इसमें आपने कई concept सीखे, यह complete होता है, आपने sliding सीखी, rolling सीखा, फिर ages, corners, और भी shapes आपने सीखे, activity भी की, अपने coloring की, पिर यहाँ पर जो है, यह अब हमारा ages corner, आपने जिसमें भी slide roll सीखे, flat surface और curved surface के बारे में भी सीखा, तो पूरे हमारे four concept आपने सीखे हैं, student यहाँ पर, okay, तो पूरे four concept आपको I hope समझ में आ गए होगे, chapter 2 में, तो यहाँ पर यह जो chapter student complete होता है, I hope आपको समझ में आ गया आपको समझ में आ जागा, so thank you so much for watching my video, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, bye bye